डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं, सेकंड पेपर के अंतर्गत हमारा टॉपिक कंटिन्यू है नगरीकरण, अर्बनाइजेशन। अर्बनाइजेशन पार्ट फर्स्ट में हम नगरीकरण का मीनिंग और उसके डेफिनेशंस और विशेषताओं को देख चुके हैं। अर्बनाइजेशन पार्ट टू वाले वीडियो में हम नगरीकरण की भारत में क्या स्थिति है उसके बारे में विश्लेषण कर चुके हैं। आज का टॉपिक है अर्बनाइजेशन पार्ट थर्ड के अंतर्गत नगरीकरण के परिणाम, कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ अर्बनाइजेशन। भाई, नगरीकरण के अर्थ को भली भांति समझने के बाद भारत जैसे देश में नगरीकरण की वृद्धि और उसकी रफ्तार तथा उसके स्वरूपों को देखने के पश्चात ये सवाल भी उठता है कि अर्बनाइजेशन के क्या परिणाम हुए, नगरीकरण ने किस प्रकार से हमारे जीवन को प्रभावित किया, मानव जीवन के विभिन्न पक्षों के ऊपर क्या-क्या प्रभाव पड़े हैं उसके, और समाज में क्या-क्या परिणाम हुए हैं। भारतीय समाज में होने वाले संरचनात्मक परिवर्तन के लिए एम एन श्रीनिवास ने नगरीकरण को एक प्रमुख दशा के रूप में स्पष्ट किया है। एम एन श्रीनिवास के अतिरिक्त A R Desai, M S Gorhe, K M Kapadia, Shyamacharan Dubey और राधा कमल मुखर्जी भी वे प्रमुख सामाजिक विचारक हैं जिन्होंने सामाजिक परिवर्तन में नगरीकरण की भूमिका की विस्तृत विवेचना की है। यानी एम एन श्रीनिवास ने जो सामाजिक परिवर्तन के बारे में बहुत सा काम किया है, बड़े समाजशास्त्री हैं भारतवर्ष के, दक्षिण भारत के थे, और एम एन श्रीनिवास की परंपरा में ही ए आर देसाई, गोरे, कापड़िया, दुबे और मुखर्जी ने भी इसी दिशा में अपने विचार प्रकट किए और उन्होंने बताया कि इंडियन सोसाइटी में जो स्ट्रक्चरल चेंज हैं, संरचनात्मक परिवर्तन हैं, उनमें अर्बनाइजेशन एक प्रमुख घटक है, बहुत बड़ा फैक्टर है या कंडीशन है। विभिन्न क्षेत्रों में नगरीकरण के परिणामों को दो प्रमुख भागों में विभाजित करके हम देख सकते हैं।
एक तो है नगरीकरण के सकारात्मक परिणाम। आज के वीडियो में हम देखते हैं कि नगरीकरण के सकारात्मक परिणाम कौन कौन से, ये समझने की कोशिश करते हैं। भाई पॉजिटिव जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो कौन से हैं, सकारात्मक दृष्टि से नगरीकरण की यानी कि अच्छाइयाँ क्या क्या हैं, किस प्रकार से एक पॉजिटिव चेंज लेके आए हमारे समाज में। सकारात्मक परिवर्तनों का जो संबंध है वो नगरीकरण के ऐसे फंक्शन से है जो भारत की परंपरागत सामाजिक संरचना में उत्पन्न होने वाले उपयोगी परिवर्तनों को स्पष्ट करते हैं, यानी कि यूजफुल चेंजेस कि भारतीय समाज में जो यूजफुल चेंजेस हुए, फ्रूटफुल चेंजेस हुए, जिसके कि कोई अच्छे परिणाम निकले हों सकारात्मकता की दृष्टि में, ऐसी परिस्थितियाँ निर्मित हुई हों जिनको हम पॉजिटिव कह सकें, वो कौन कौन सी है, उसको हम इस हेडिंग के अंतर्गत देखते हैं, नगरीकरण के सकारात्मक परिणाम। पहला है जातिगत विभेदों में कमी, कास्ट डिफरेंसेस कम हुए, बहुत बड़ी बहुत बड़ी चीज है। नगरीकरण का संबंध आधुनिकीकरण की एक ऐसी प्रक्रिया से है जिसमें व्यक्तिगत उपलब्धियों यानी कि इंडिविजुअल अचीवमेंट्स, शिक्षा और समताकारी मूल्यों का प्रभाव बढ़ने से जातियों की परंपरागत पहचान कमजोर पड़ने लगती है। आंद्रे बीते, बहुत बड़े सामाजिक विचारक भारत के, आंद्रे बीते के अनुसार नगर के विभिन्न अभिजनों की परिस्थिति का जाति के बंधनों से कोई संबंध नहीं होता है। यानी जो जाति एक स्टिग्मा होता है, जैसे भारत जैसे समाज में जाति एक बहुत बड़ी एक कटु सच्चाई होती है, तो उसको कहीं ना कहीं उनके डिफरेंसेस में जो कमी लाने का काम है तो बहुत पॉजिटिव चीज़ है वो समाज के लिए। अंतर्जातीय विवाहों में वृद्धि, जैसे इंटरकास्ट मैरिज बढ़ रही है। लोकतांत्रिक राजनीति, राजनीति में जाति का हमेशा दखल रहता है। जाति पंचायतों की शक्ति में कमी, इसके परिणाम स्वरूप जातिगत विभेदों में उल्लेखनीय कमी आई है। तो ये कुछ ऐसे परिवर्तन हैं, ऐसे चेंजेस हैं जो हमारे लिए सकारात्मक कहे जा सकते हैं। महिलाओं की परिस्थिति में सुधार, improvement in status of women. नगरीकरण ने शिक्षा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता, क्षमतावारी समताकारी मनोवृत्तियां, तार्किक दृष्टिकोण जैसी चीज़ों को प्रोत्साहन दे करके महिलाओं की परिस्थिति में सुधार लाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, एक रोल अदा किया है।
पुरुषों पर आर्थिक निर्भरता में कमी, विभिन्न सेवाओं में सहभागी बनने का मौका, चाइल्ड मैरिज में कमी, ऐसी चीज़ें हैं जो जिनसे नई चेतना का पैदा होना महिलाओं की शिक्षा से, और शिक्षा से वो नौकरियाँ मिलेंगी, नौकरियों से पुरुषों के ऊपर आर्थिक निर्भरता कम हो जाएगी। तो एक तरह से पुरुष सत्ता को चुनौती देना, पुरुष प्रधान मानसिकता वाले जो समाज हैं उसके अंदर एक आर्थिक निर्भरता में कमी आना बहुत बड़ी चीज़ होती है। विवाह विच्छेद और विधवा पुनर्विवाह को बुरा नहीं समझना, ये ऐसी चेतना है जो पॉजिटिविटी की दिशा में ले जाती को प्रकट करती है। सकारात्मक दशाएँ कह सकते हैं हम इनको। राजनीतिक और सामाजिक गतिविधियों में महिलाओं की रुचि का बढ़ना, उनकी उल्लेखनीय भूमिका जो है वो दिखाई देती है हमें। निश्चित ही महिलाओं की परिस्थिति में सुधार हुआ है, ऐसी दशाएँ हैं। तो महिलाओं की परिस्थिति में सुधार एक बहुत बड़ा पॉइंट है इसमें। नेक्स्ट है परिवार की संरचना में परिवर्तन, change in structure of family. नगरीय परिवारों पर I P Desai, K M Kapadia तथा एलन रोस जैसे विद्वानों ने आधुनिक अध्ययन करके यह स्पष्ट किया कि नगरों में विभिन्न दशाओं के प्रभाव से संयुक्त परिवारों की जगह एकाकी परिवारों का महत्व बढ़ता जा रहा है। सब समझते हैं अपन, आधुनिक दशाओं में जो है ज्वाइंट फैमिली की जगह पर न्यूक्लियर फैमिली ले रही है, केंद्रक परिवार जिसको कहेंगे या एकाकी परिवार कहेंगे, जिसको छोटा परिवार कहते हैं सामान्य भाषा में, हम दो हमारे दो वाला परिवार। तो उन परिवारों का महत्व जो है बढ़ता है। और नगरीय मनोवृत्तियों में वृद्धि होने से परिवार में उन कर्मकांडों और धार्मिक आयोजनों का प्रभाव कम होने लगा जिनकी वर्तमान में सामाजिक संरचना में कोई ज़्यादा उपयोगिता नहीं है। क्योंकि पहले बड़े-बड़े परिवार होते थे, उनके अंदर विशेष प्रकार के सामाजिक रीति रिवाजों को परफॉर्म किया जाता था, संस्कार विभिन्न प्रकार को कोई फंक्शंस को फॉलो किया जाता था। आज के आपाधापी में और नगरीय जीवन बड़ा तेज जीवन होता है और उस तेज गतिशील जीवन के अंदर तो उन प्राचीन रीति रिवाजों का जो संयुक्त परिवार जिनको ढो रहा होता है और जिनको परफॉर्म कर रहा होता है, तो उनमें बहुत बड़ी जो है परिवर्तन आए हैं, चेंजेज आए हैं। तो एक तरह से परिवार की संरचना में भी आमूल चूल परिवर्तन हुए हैं। नेक्स्ट है लौकिक मूल्यों और धर्मनिरपेक्षता में वृद्धि। नगरीकरण के परिणाम स्वरूप जब आधुनिक शिक्षा, वैज्ञानिक ज्ञान, तार्किक व्यवहारों का प्रभाव बढ़ने लगा तो एक अलौकिक शक्ति की जगह पर उन मूल्यों को प्रोत्साहन मिला जो लौकिक और सांसारिक उपलब्धियों को अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं। देखिए, भारत जैसे विकासशील देश में और एक सरल समाज कहेंगे उसको, या कृषि प्रधान समाज ही कहेंगे हम, आज भी भारत को मुख्यतः कृषि प्रधान समाज है। तो उसके अंदर जो एक प्रकार से जब नगरीकरण की प्रवृत्ति बढ़ रही है और 2011 की जनगणना के अनुसार अगर अपन देखें तो 31 परसेंट जो पॉपुलेशन है, टोटल पॉपुलेशन की, वो जो है जनसंख्या शहरों में निवास करती है, तो बहुत बड़ा चेंज समाज के अंदर वो लेके आती है चीज़। और पहले जो पारलौकिकता जो चीज़ है, अलौकिक शक्ति में विश्वास जो चीज़ है, यानी कि धर्म के नाम पे, आस्था के नाम पे, श्रद्धा के नाम पे, वो जो चीज़ है उसकी जगह पर एक तार्किक दृष्टिकोण विकसित होता है नगरीकरण की प्रक्रिया की वजह से। लोग शहरों में गए हैं तो व्यक्तित्व के विकास का अवसर मिलता है, उच्च शिक्षा के लिए कोई शहर में जाता है, कोई रोजगार के लिए शहर में जाता है। अपन पिछले वीडियोज़ में देख चुके हैं कि नगरीकरण के कारक कौन-कौन से हैं। तो उन कारकों की वजह से जो नगरीकरण तीव्र गति से बढ़ता है और बढ़ने के बाद हमारी मनोवृत्ति में, सोचने के नज़रिए में, दृष्टिकोण में एक अंतर पैदा करता है और उस अंतर से हमारी जो मानसिकता है वो लौकिक मूल्यों को मानने लगती है। आध्यात्मिकता की जगह एक जो है भौतिकता को अधिक प्रोत्साहन देने लगते हैं हम, और रुपए पैसे के महत्व को भी आज के युग में समझा जा सकता है। और हमारी जो सांस सांसारिक उपलब्धियां हैं, यानी कि भौतिक उपलब्धियां, जो हमारी पर्सनल अचीवमेंट हैं, मनी से रिलेटेड, प्रोग्रेस से रिलेटेड, उन चीज़ों को हम बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं। तो ये सारे कलेक्टिवली जो चेंजेस हैं, सामूहिक जो चेंज हैं, वो लौकिक मूल्यों में वृद्धि करने वाले हैं। पारलौकिकता की जगह अलौकिकता की जगह लौकिकता, और धार्मिक कट्टरता की जगह धर्मनिरपेक्षता के अंदर वृद्धि होती है। नेक्स्ट है आर्थिक विकास। स्वाभाविक है, नगरीकरण और औद्योगिकरण जैसी प्रक्रियाओं की वजह से आर्थिक विकास तो होगा ही समाज का, देश का। नगरों में बड़े-बड़े उद्योगों की स्थापना होने और व्यापार और वाणिज्य का विस्तार होने से भारत की परंपरागत आर्थिक संरचना में बहुत सुधार हुआ है। उसकी जो ट्रेडिशनल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर था उसके अंदर सुधार हुआ। इसके परिणाम स्वरूप प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि हुई, पर कैपिटा इनकम ग्रोथ हुई और लोगों के जीवन स्तर में सुधार हुआ। उनका स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ जो है व्यक्तियों का सुधरता है नगरीकरण में। तो गांवों की अपेक्षा शहरों का जो जीवन स्तर है वो आप तुलना करके देखते हैं और अपन उसको ऑब्जर्व करते हैं चीज़ों को, तो उसके अंदर जीवन स्तर में सुधार नगरीकरण की वजह से बहुत ज़्यादा हुआ है। सामाजिक जागरूकता में वृद्धि नेक्स्ट पॉइंट है हमारा। नगरीकरण की प्रक्रिया से जब धार्मिक शिक्षा और व्यवहार के परंपरागत तरीकों का प्रभाव कम होने लगा तो यहाँ पर सामाजिक और धार्मिक सुधार ने एक आंदोलन का रूप ले लिया।
और इससे ऐसे व्यवहार प्रतिमान विकसित हुए जो समताकारी मूल्यों पर आधारित हैं। समताकारी मूल्य, यानी कि एक होमोजेनिटी, सामाजिकता। वर्तमान जीवन में लोकतांत्रिक मूल्य भी बढ़ती हुई सामाजिक जागरूकता का ही एक एक रचनात्मक परिणाम है। तो सामाजिक जागरूकता में बहुत ज़्यादा वृद्धि होती है नगरीकरण की वजह से। नेक्स्ट जो पॉइंट है इसका ग्रामीण जीवन में परिवर्तन। ऐसा नहीं है कि नगरीकरण की वजह से नगरीय जीवन में परिवर्तन होता है, क्योंकि गाँव भी निकट से नगर से जुड़े जुड़े हुए होते हैं और आजकल तो पता भी नहीं चलता है कि नगर गाँव कहाँ ख़त्म हो गए, खास करके बड़े गाँव कस्बों में परिवर्तित हो जाते हैं कस्बे, वो तो बड़े गाँव कहाँ पर ख़त्म हो गए, कहाँ नगर शुरू हो गया, ये पता नहीं चलता आजकल। तो मिले हुए होते हैं एक तरह से। तो जो ग्रामीण जीवन भी उस इन परिवर्तनों से अछूता नहीं रहा। एन एस ए राव ने एक पुस्तक लिखी थी, अर्बनाइजेशन एंड सोशल चेंज। उसमें राव साहब कहते हैं कि ग्रामीण जीवन पर नगरीकरण के व्यापक प्रभावों का उल्लेख करने के बाद ये देखने में आया कि व्यापारिक फसलों की पैदावार, व्यवहार के तौर तरीकों में परिवर्तन, संचार के विकसित साधनों से नई नई जानकारियों का प्राप्त होना और लोगों की मनोवृत्तियों में बदलाव, उसके मनोभाव में बदलाव, दृष्टिकोणों में बदलाव, ये देखने में आया। तो ग्रामीण जीवन में भी एक तरह से शहर के प्रभाव स्वरूप, नगरीकरण की बढ़ती हुई प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप बहुत से उल्लेखनीय परिवर्तन हुए। सबसे बड़ी बात तो मनोवृत्तियों में बदलाव हुआ, दृष्टिकोण में, सोचने का नजरिया, और वो कैश क्रॉप्स, परंपरागत फसलों के बजाय कैश क्रॉप्स, व्यापारिक फसलें जिसको नकदी फसलें कह सकते हैं, तो व्यापारिक फसलें, फसलों की पैदावार करने के लिए प्रोत्साहित हुए। व्यवहार के तौर तरीकों में परिवर्तन होने लगा और means of transportation and communication की संचार के यातायात के साधनों से नई नई जानकारियों का प्राप्त होना, ये एक तरह से ग्रामीण जीवन में भी सकारात्मक परिवर्तन है। तो वास्तविकता यह है कि जो ग्रामीण नगर में जाकर के नहीं रहते, उनका जीवन भी नगरीय संस्कृति से अथवा नगरीकरण से अत्यधिक प्रभावित होता है। यानी जो गाँव में रहते हैं वो लोग भी नगरीकरण से प्रभावित होते हैं, उनका जीवन एक तरह से परिवर्तित होता है। तो इस प्रकार से संक्षेप में हम कह सकते हैं कि नगरीकरण सामाजिक परिवर्तन की एक प्रमुख संरचनात्मक प्रक्रिया है, एक स्ट्रक्चरल चेंज लाने वाली प्रोसेस है, स्ट्रक्चरल प्रोसेस है, सोशल चेंज लाने वाली प्रोसेस है, एक प्रक्रिया है जो सामाजिक परिवर्तन लाती है और उल्लेखनीय परिवर्तन लाती है। तो ये थे हमारे नगरीकरण के परिवर्तन। कौन से परिवर्तन? सकारात्मक परिवर्तन। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे अर्बनाइजेशन पार्ट फोर में नगरीकरण के नकारात्मक परिवर्तन या दुष्कार्य जिसको कह सकते हैं। Thank you.